एक बार प्रभु येश्यमसी भंडार के सामने बैठ कर लोगों को दान देता हुआ देखने लगे तो बहुत सारे अमीर लोगों ने बहुत बड़ी बड़ी रकम डाली हो सकता है बहुत सारे अमीर लोगों ने बहुत बड़े बड़े रकम वहां डाले होंगे और दिखाने के लिए डाले होंगे लेकिन फिर लिखा है मर्कुस रचिस सुमचार बारवे अध्याय में के एक विद्वा ने आकर जब दो सिक्के दान की पेटी में डाले उस समय प्रभू ने अपने चेलों को बुला कर का कि इस विद्वा की और देखो क्योंकि इसने अपनी घटी में से दिया है अमीरों ने तो अपनी अमीरी में से दिया लेकिन इसने अपनी घटी में से अपने परमेश्वर को एक बलीदान दिया और आज उस विद्वा औरत के बारे में हम मार्कोस रचिस सुमचार बारवे ध्याय में पढ़ते हैं आज आप इंतजार ना करें कि कौन सी उमर में मैं अमीर हो जाओंगा तो मैं दे पाओंगा आपके द्वारा दिया गया बलिदान से दिया हुआ परमेश्वर के लिए एक बीज जो है वो परमेश्वर का ध्यान आपके और लगा सकता है परमेश्वर आपको आशिश दे आमेन